नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल divya astro में। आज मैं आपको navratri के सातवें दिन मां कालरात्रि के स्वरूप के बारे में बताती हूँ और उनकी पावन कथा सुनाती हूँ। जो भी जातक पूरे नौ नवरात्रा रख रहे हैं उन्हें माँ की यह कथा अवश्य सुननी चाहिए। navratri का सातवां दिन माँ कालरात्रि को समर्पित होता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि माँ दुर्गा के कालरात्रि का जो स्वरूप है उनकी पूजा और उपासना करने से दुष्टों का और शत्रुओं का अंत होता है। देवी माँ के इस रूप को साहस और वीरता का सबसे बड़ा प्रतीक माना जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार तो यह भी माना जाता है कि माँ दुर्गा ने दुष्टों का विनाश करने के लिए ही माँ कालरात्रि का रूप धरा था। तो आइए अब हम सुनते हैं माँ कालरात्रि से जुड़ी हुई कथा। एक पौराणिक कथा के अनुसार ऐसा माना जाता है कि एक बहुत बड़ा दानव था जिसका नाम था रक्तबीज। इस दानव ने जनमानस के साथ साथ देवताओं को भी बहुत ही परेशान कर रखा था। रक्तबीज दानव की विशेषता यह थी कि जब उसके खून की बूंद धरती पर गिरती थी तो हूबहू उसके जैसा एक नया दानव बन जाता था। दानव की शिकायत लेकर सभी भगवान शिव के पास पहुंचे। भगवान शिव को आराधना की, भगवान शिव से मिन्नतें की कि किसी प्रकार हमें इस दानव से छुटकारा दिलाए। भगवान शिव जानते थे कि इस दानव का अंत माता पार्वती ही कर सकती है। भगवान शिव ने माता से अनुरोध किया। इसके बाद माँ पार्वती ने स्वयं शक्ति संधान किया। इस तेज ने माँ कालरात्रि को उत्पन्न किया। इसके बाद जब माँ दुर्गा ने दैत्य रक्तबीज का अंत किया और उसके शरीर से निकलने वाले रक्त को माँ कालरात्रि ने जमीन पर गिरने से पहले ही अपने मुख में भर लिया। इस तरह से देवी माँ ने सबका गला काटते हुए दानव रक्तबीज का अंत किया। रक्तबीज का वध करने वाला माँ पार्वती का यह स्वरूप कालरात्रि कहलाया। तो यह है हमारे माँ के कालरात्रि स्वरूप की पावन कथा। यदि आज की यह कथा आपको पसंद आई हो तो आप माँ के लिए एक लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल पर जुड़े रहने के लिए और ऐसे ही नई जानकारी के साथ वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।